नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करता हूँ इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले SMP VS LKK के जिब्बा के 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 बीच जो मैच है उसके बारे में। दोस्तों काफ़ी अच्छे अच्छे फैक्ट आपको दिखाऊंगा, काफ़ी मतलब कुछ प्लेयरों के स्टैट्स भी दिखाऊंगा और कुछ प्लेयरों के स्टैट्स, पिच रिपोर्ट वगैरह वगैरह भी दिखाऊंगा और आपको आखिर में चार ड्रीम इलेवन की टीम्स भी दिखाऊंगा, एक कुछ ऐसे कॉम्बिनेशन दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैच के डिटेल्स के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि तमिलनाडु प्रीमियर लीग 2022 चल रहा है और इसे श्रीराम TNPL भी कहा जाता है। तो इस सीरीज़ का ये आठवां मैच है और मैच है Simon Madurai Panthers versus Lyca Kolai Kings के बीच, यानी SMP VS LKK। Venue की अगर बात करें तो जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे कि NPR college ground Dindigul है। तो अगर बात करें डेट और टाइमिंग की तो जैसे कि यहाँ पे थर्टीथ ऑफ जून यानी आज ही के दिन शाम को सवा सात बजे ये मैच होने वाला। लाइव स्ट्रीमिंग अगर देखना चाहते हैं तो वूट पर देख सकते हैं, फैन कोड पर भी देख सकते हैं और लाइव ब्रॉडकास्ट अगर देखना चाहते हैं तो स्टार स्पोर्ट्स के सभी चैनल्स पर लाइव हो रहा है ये मैच। अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट की, तो NPR college ground pitch has been excellent for the batters in the past but on no match has been played uh, here so far this season. The average score here is around 160 run, so we expected high scoring clash on Thursday. जी हाँ दोस्तों, यानी यहाँ पर uh, बहुत दिनों से मैच नहीं हुआ है और इस सीरीज़ का भी तक पहला ही मैच है ये इस, इस पिच पर। और यहाँ पर अगर इनके इस पिच की पास्ट की अगर बात कर जाए की जाए तो यहाँ पे बैटिंग के लिए काफ़ी मदद मिलती है और बैटर्स यहाँ पे अच्छे खेलते हैं, बैटिंग अच्छी होती है और इसकी वजह से अराउंड एवरेज स्कोर है यहाँ पर 160 के अराउंड है। तो यहाँ पे एक हाई स्कोरिंग मैच हमें देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर बात करें दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की, तो पहले साइमन मदुराई पैंथर्स की प्रोबेबल इलेवन की बात कर लेते तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। V Aditya, Arun Karthik, B Anirudh, N Sangarajan Chaturved, Jag J Kaushik, K Rajkumar, Varun Chakravarthy, Sibla Saran, L Kiran Akash, Kaushik Srinivasan. तो इस तरह से रहेगी साइमन मदुराई पैंथर्स की प्रोबेबल इलेवन। अब बात करते हैं लाइका कोलाई किंग्स की प्रोबेबल इलेवन की, तो वो कुछ इस तरह से रहेगी। G Sridhar Raju, J Suresh Kumar, Sai Sudharsan, S Chandran, U Mukhilesh, S मतलब शाहरुख खान रहेंगे दोस्तों। ये मतलब काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, हम सबको पता है। मोहन अभिनव, एस अजीत, राम रमेश दिवाकर, एम राजा और और युद्धेश्वरन वी. तो इस तरह से रहेगी लाइका कोलाई किंग्स की प्रोबेबल इलेवन। अब मैं जैसे कि आपको बताया था कि कुछ प्लेयरों के स्टार्ट्स मैं आपको दिखाऊंगा, जिससे कि आपको अपनी खुद की एक अच्छी खासी विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। तो इसे हम हॉट पिक्स और टॉप पिक्स कहेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले बात करते हैं एन संगराजन चतुर्वेद की। He is the team's highest run scorer last season with the 228 runs in just 7 matches at strike rate of 139.87। जी हाँ दोस्तों, अगर इनकी बात कर ली जाए तो इन्होंने लास्ट सीज़न में अपने टीम के लिए सबसे ज़्यादा रन बनाए थे और 228 रन उन्होंने सिर्फ 7 मैचेस में बनाए थे। तो सोच सकते हैं दोस्तों कितने ज़बरदस्त बैट्समैन है और उनका स्ट्राइक रेट भी एक सौ उनतालीस पॉइंट सतासी यानी करीब करीब 140 का था। तो ये भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, तो इनको पिक करना ज़रूरी है। उसके बाद यहाँ पे रघुपति सिबला सरन की बात कर लेते हैं। He was the highest wicket taker for his team in with 9 wickets in last season and started his this season with a wicket while conceding just 23 run against the champion CSG in the first match. जी हाँ दोस्तों, अगर इनकी बात कर ली जाए, सिबला सरन ने लास्ट सीज़न में काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी की थी और इन्होंने 9 विकेटें हासिल की थी लास्ट सीज़न में, जो कि सबसे ज़्यादा विकेटें थी। और इस सीज़न में भी उन्होंने शुरुआत के पहले ही मैच में 4 ओवर में सिर्फ 23 रन देकर 1 विकेट ले ली है और ये भी उन्होंने CSG जो लास्ट सीज़न की चैंपियन थी उनके खिलाफ किया है। अगर अगले जो हमारे हॉट पिक्स है वो है Sai Sudharsan. He dominated the last season with the 358 run at average of 71.60 and strike rate is 143.77. जी हाँ दोस्तों, इन्होंने लास्ट सीजन इनका काफ़ी ज़बरदस्त गया था, काफ़ी शानदार रहा था। उन्होंने लास्ट सीजन में तीन सौ अट्ठावन रन बनाए थे इकहत्तर पॉइंट साठ के एवरेज से और उनका स्ट्राइक रेट भी एक सौ तिरचालीस पॉइंट सतहत्तर का था, यानी काफ़ी ज़बरदस्त थे प्लेयर, ये हम सबको पता है। और अगर बात करें लास्ट हमारे जो हॉट पिक्स है दोस्तों, वो है शाहरुख खान।
ऑफकोर्स इनके बारे में ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत तो नहीं है, फिर भी इनका अगर देख लेते ये एक ऑलराउंडर बनते जा रहे हैं दोस्तों, जी हाँ, और साथ ही साथ टीम के कप्तान भी है। इन्होंने इनका अगर बात करें तो इन्होंने लास्ट सीज़न में 210 रन बनाए थे और इस सीज़न में पहले मैच में उन्होंने 19 रन बनाए हैं और दो विकेटें हासिल की है। तो कुल मिला के एक अच्छा खासा ऑलराउंडर माना जा सकता है इनको भी, तो इसीलिए ये हमारे कैप्टनसी पिक रहेंगे, कहीं ना कहीं इनको ज़रूर कैप्टन बनाएंगे। तो ये तो कुछ स्टार्ट्स हमने बता दिए आपको। इसके बाद चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देख लेते हैं ड्रीम इलेवन की वो चार टीमें जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम ऐप पे आ चुके हैं। मैं मैच को हाईलाइट करके दिखा देता हूँ आपको, S M P versus L K K. तो इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, नीचे क्रिएटर टीम का ऑप्शन आपको मिल जाता है, उस पर आपको क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी चार टीमें यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा, किस किस को लेना है किसको नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं, ये सब बातें बताऊँगा। तो चलिए बिना किसी देर के माई टीम पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो ऑफकोर्स यहाँ पे कीपिंग की बात करें तो दो ही ऑप्शन है, एक कार्तिक और जे सुरेश, और दोनों का परफॉर्मेंस पहले मैच में अच्छा रहा है। हाँ, लेकिन एक कार्तिक का इकतीस ही रन बना पाए थे, जे सुरेश सैंतीस रन बना पाए थे, लेकिन कैचिंग में एक कार्तिक ने ज़्यादा कैचेस लिए थे, इसीलिए उनके पॉइंट थोड़े ज़्यादा है। चलते एक, एक कार्तिक को हमने ले लिया है। उसके बाद बैटिंग की बात करनी है तो ऑफकोर्स एस सुदर्शन को हमें लेना है। उसके बाद हम लेंगे बी अनिरुद्ध को और जी श्रीधर राजू को भी इस टीम में पिक करेंगे। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे बैट्समैन हमने पिक कर लिए। इसके बाद ऑलराउंडर पर चलते हैं तो ऑलराउंडर में हमको ऑफकोर्स शाहरुख खान कहीं भी नहीं छोड़ सकते, इनको लेना होगा। और यू मुखलेश को हम इस टीम में लेंगे और तीसरे जो है एस संधू को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से तीनों अच्छे खासे बैट्समैन हैं और अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, माफ़ कीजिएगा बैटिंग कर सकते हैं। और शाहरुख खान तो अब ऑलराउंडर बन चुके हैं क्योंकि उनको गेंदबाजी भी मिल रही है और उन्होंने लास्ट मैच में दो विकेटें भी निकाली है। अब गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे मैं सबसे ज़्यादा गेंदबाजों के साथ इसीलिए जा रहा हूँ क्योंकि इनमें से किसको ड्रॉप करें और किसको ना, ये थोड़ा सोचना मुश्किल है, इसीलिए ए के आकाश को ले रहा हूँ। वरुण चक्रवर्ती ने पिछली पहली टीम मैच में दो विकेटें ली थी, इनको भी ज़रूर ले लूँगा। एस श्रीनिवास को लूँगा, इनका परफॉर्मेंस एक विकेट लिया था लेकिन काफ़ी अच्छे गेंदबाज है, इसीलिए इनको भी ले रहा हूँ। और आर दिवाकर को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से चारों के चारों अच्छे खासे गेंदबाज है, काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं आपको, तो इसीलिए मैंने इस टीम में चार गेंदबाजों को चूज़ किया है। फिर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऑफकोर्स आपको पहले ही बता चुका हूँ कि कैप्टन मैं शाहरुख खान एक को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ और वाइस कैप्टन भी काफ़ी बढ़िया है, वो है बी अनिरुद्ध को मैं वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ।
दोनों ने पहले ही मैच में काफ़ी धमाकेदार परफॉर्मेंस किया, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं, इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं। टीम प्रीव्यू अब कर लेते हैं। सबसे पहले तो कीपिंग की बात करें तो ये कार्तिक है मेरे पास, उसके बाद बी अनिरुद्ध है, जी श्रीधर है, श्रीधर राजू है, एस सुधासरन है। बैटिंग में तीन ही बल्लेबाजों को साथ में जाने वाला हूँ। ऑलराउंडर में भी मैं तीन ही ऑलराउंडर को यहाँ पे लेने वाला हूँ। ऑफकोर्स शाहरुख खान को मैं इस टीम में ज़रूर लूँगा, यू मुखिलेश को ज़रूर लूँगा और एस संधू को भी इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे बैट्समैन, तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर हो चुके हैं। और इसके बाद सबसे ज़्यादा जो ऑप्शन है हमारे पास गेंदबाजी में है वो भी देख सकते हैं। ए श्रीनिवास को लिया है, के आकाश को लिया है, वरुण चक्रवर्ती को लिया है और दिवाकर को लिया है। तो कुल मिला के एक अच्छा खासा हमारा कॉम्बिनेशन बन चुका है जो कि काफ़ी हिट रह सकता है, वो इसीलिए आप मैंने इस तरह से ये कॉम्बिनेशन बना है। तो इस टीम की अगर बात करें तो कैप्टन और वाइस कैप्टन शाहरुख खान और बी श्री बी अनिरुद्ध को बना रहा हूँ, क्योंकि इन दोनों का परफॉर्मेंस पहले ही मैच में काफ़ी ज़बरदस्त रहा है और काफ़ी बढ़िया रहा है और काफ़ी लोगों ने इन पर भरोसा किया है एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। और अगर हम नहीं करते और ये फिर से अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते तो हमें काफ़ी नुकसान भी हो सकता है, तो इसीलिए इन दोनों को मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगली तीन जो मैचेस माफ़ कीजिएगा टीमें रहेंगी उसमें मैं आपको कुछ अलग कैप्टन्स और वाइस कैप्टन भी दिखाऊंगा और कुछ चेंजेस भी करके दिखाऊंगा, जिससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बनी है। तो इस टीम को अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। टीम की बात कर लेते हैं तो दूसरी टीम में मैं दोनों कीपर्स के साथ जा रहा हूँ, एक कार्तिक और जे सुरेश। दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, मैंने पहले ही बताया, एक ने इकतीस रन बनाए, एक ने सैंतीस रन बनाए और एक ने ज़्यादा कैचेस लिए। अगर बैटिंग की बात करें तो बैटिंग में मैं यहाँ पर लूँगा बी अनिरुद्ध को, ऑफकोर्स फिर से लूँगा, श्रीधर राजू को लूँगा और यहाँ पे एस चंद्रन को लूँगा, जिनको मैं पिछली टीम में मैं नहीं ले पाया था, लेकिन इस टीम में ज़रूर ले लूँगा। तो तीन अच्छे खासे बैट्समैन फिर से हमारे पास हो चुके हैं। ऑलराउंडर की बात करें तो ऑलराउंडर में देख सकते हैं जय कौशिक को लूँगा मैं, ये भी प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों, इनको हाँ परफॉर्मेंस पहले मैच में अच्छा नहीं रहा है, लेकिन हर मैच में हर प्लेयर तो नहीं खेल सकता, आ, कोई ना कोई आ, अच्छा खेल सकता है, कोई ख़राब भी खेल सकता है। तो शाहरुख खान को हम कहीं नहीं छोड़ेंगे, इनको ज़रूर लेंगे और यू मुखिलेश को भी वापस इस टीम में शामिल कर लेंगे। गेंदबाजी पर चलते तो के आकाश को ले रहा हूँ, ऑफकोर्स वरुण चक्रवर्ती को भी लूँगा और तीसरे जो गेंदबाज है आर सिबला सरन को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, पिछली टीम में इनको भी नहीं ले पाया था। तो कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और देख लेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मुखिलेश को, जी हाँ दोस्तों, यू मुखिलेश को कप्तान बनाने जा रहा हूँ, तो वही वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ मैं वरुण चक्रवर्ती को। जी हाँ दोस्तों, दोनों की दोनों बेस्ट है, अच्छे खासे हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। चलिए टीम प्रीव्यू कर लेते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं कीपिंग से ही शुरुआत की है मैंने चेंजेस करने की। एक कार्तिक को भी ले लिया और जय सुरेश को भी इस टीम में शामिल कर लिया, यानी दो कीपर के साथ जाऊंगा मैं इस टीम में। अगर बैटिंग की बात करें तो बी अनिरुद्ध है, जे श्रीधर राजू है, एस चंद्रन को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो ऑफकोर्स शाहरुख खान तो मेरे पास रहने वाले हैं, इनको तो ले ही लिया है। जे कौशिक को ले रहा हूँ, यू मुखिलेश को लिया है। तो तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर है मेरे पास। अगर गेंदबाजी की बात करें तो तीन गेंदबाज है, वरुण चक्रवर्ती, आर सिबला सरन और के आकाश। तो यहाँ पे कुल मिला के एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन हमने बना लिया है, जिसमें अच्छे खासे बैट्समैन है, अच्छे खासे बॉलर है, अच्छे खासे ऑलराउंडर है और दो अच्छे खासे कीपर को हमने यहाँ पे कॉल लिया है। तो कुल मिला के काफ़ी चेंजेस करने के बावजूद भी ये हमारा और एक अच्छा कॉम्बिनेशन बन चुका है, जिससे आपको काफ़ी अच्छे फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या अच्छे खासे अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं, या फिर स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो कुल मिला के अगर टीम अच्छी बन चुकी है और कप्तान और वाइस कैप्टन की बात कर ले तो यहाँ पे ऑफकोर्स मैं एक अच्छे खासे ऑलराउंडर को कप्तान बना रहा हूँ, जो है यू मुखिलेश, और एक अच्छे खासे गेंदबाज जैसे कि वरुण चक्रवर्ती, हम सबको पता है आईपीएल में हमने इनको काफ़ी बार देखा है, इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। और पहले मैच में इन दोनों का परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा रहा है, तो कंटिन्यू कर सकते हैं, ये परफॉर्मेंस अच्छा कर सकते हैं। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना फ़ायदेमंद साबित होने वाला है और ज़रूर इसीलिए मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो कुल मिला के ये भी एक अच्छा हिट कॉम्बिनेशन बनने वाला है। इसको भी क्लोज कर लेते और सेव कर लेते और तीसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। तीसरी टीम की बात करें तो मैंने फिर से एक कार्तिक के ही को ही टीम में सिलेक्ट किया है, बाकी किसी और कीपर को मैं नहीं लेने वाला हूँ। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे अरबी अनिरुद्ध है, श्रीधर राजू है और एस चंद्रन है। तो ये पिछले दोनों टीमों का मिलके, मतलब तीनों दोनों टीमों में अलग-अलग प्लेयर थे, लेकिन इस टीम में इन तीनों को साथ में मैंने ले लिया। बैटिंग के बाद ऑलराउंडर पर चलते हैं तो जय कौशिक भी है, शाहरुख खान भी है और यू मुखिलेश को भी लिया है और चौथे है एस एस संधू को मैंने इस टीम में शामिल किया है। यानी कुल मिला के देख सकते हैं सबके एक एक मैचेस हुए, लेकिन अगर जय कौशिक को छोड़ दिया जाए तो तीनों ने परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा किया है, लेकिन जय कौशिक भी काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, ज़रूर आप इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, इनको अपने साथ ले सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में के आकाश है, वरुण चक्रवर्ती है और तीसरे जो है आर सिबला सरन को इस टीम में मैंने वापस लिया है। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बेहतर बनने वाली है और अच्छी बनने वाली, तो ज़रूर इस टीम को भी आप, मैं आगे ज़रूर कंटिन्यू पर क्लिक करके दिखाऊंगा कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो दोस्तों आप मैं यहाँ पर बता रहा हूँ कि यहाँ पर के आकाश, जी हाँ दोस्तों, जिन्होंने पहले ही मैच में काफ़ी धमाकेदार गेंदबाजी की है, तो इनको कप्तान ज़रूर बनाइएगा। काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की थी इन्होंने लास्ट मैच में, इनको कैप्टन और ए कार्तिक को वाइस कैप्टन, क्योंकि इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा था दोस्तों, तो आप इनको भी वाइस कैप्टन कम से कम बना ही सकते हैं। ना कैप्टन बनाए तो वाइस कैप्टन तो आप पक्का बना ही सकते हैं। चलिए टीम प्रीव्यू करते हैं।
सबसे पहले बात करेंगे कि कार्तिक को मैंने लिया एज विकेट कीपर, इसके अलावा किसी और कीपर को तो नहीं ले रहा हूँ, लेकिन बैटिंग में भी अनिरुद्ध है, जी श्रीधर राजू है, एस चंद्रन को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तो एक अच्छा कीपर, तीन अच्छे बैट्समैन ले लिए, लेकिन यहाँ पे चार ऑलराउंडर के साथ में जा रहा हूँ। शाहरुख खान को ले रहा हूँ, जय कौशिक को ले रहा हूँ, यू मुखिलेश को ले रहा हूँ और एस संधू को भी इस टीम में ले रहा हूँ। तो अगर बात करें गेंदबाजी की तो के आकाश है, ए आर सिबला सरन है और वरुण चक्रवर्ती को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये भी इतना बुरा कॉम्बिनेशन नहीं बना है जितना आपको मतलब लगता होगा, लेकिन काफ़ी बढ़िया कॉम्बिनेशन बना है और हिट ये भी रहेगा क्योंकि काफ़ी बढ़िया प्लेयर हमने यहाँ पे भी सिलेक्ट कर लिए और काफ़ी अच्छे प्लेयर है और अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, काफ़ी फ़ायदेमंद साबित कर रह सकते हैं आप इस कॉम्बिनेशन के भी साथ। कैप्टन और वाइस कैप्टन अगर देखें तो के आकाश को कैप्टन बना रहा हूँ, जिन्होंने पहले मैच में काफ़ी धमाकेदार गेंदबाजी की, तो वही एक कार्तिक को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, इनका भी परफॉर्मेंस हाँ इकतीस ही रन बना पाए थे, लेकिन ये अच्छे खासे बैट्समैन है और कीपिंग में एक्स्ट्रा पॉइंट देंगे दोस्तों, जैसे कि कैचिंग, स्टंपिंग या रनआउट में, और ये आठ आठ पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो जाते हैं कभी-कभी, तो इसीलिए यहाँ पे डबल ऑप्शन आपको मिले, इसीलिए इनको मैंने वाइस कैप्टन बनाया। और मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, कंसिडर करूँगा कि यहाँ पे आपको मैंने जिन जिन को वाइस कैप्टन बनाया उनको भी आप कैप्टन बना सकते हैं, यानी उल्टा भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो, लेकिन मैं इसी तरह से रखूँगा, मैं यहाँ पे उल्टा नहीं करूँगा। हाँ, अगर आप मल्टीपल्स टीम लगाते तो मैंने जिन जिन को वाइस कैप्टन बनाया उनको अगर आप कैप्टन भी लगाते तो भी आपको फ़ायदा हो सकता है। तो कुल मिला के ये भी टीम अच्छी बनी है। अगर मोस्टली अगर ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए यूज़ ही नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है। तो कुल मिला के एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन है ये तीसरा भी, और इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं, और तीस चौथी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ वो किस तरह से बनी है और उस वो भी काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने फिर से जे सुरेश को ले लिया है, एक कार्तिक को इस टीम से ड्रॉप किया है। तो मैंने सभी ऑप्शन यहाँ पे चूज़ कर लिए, कभी एक कार्तिक को भी लिया है, कभी जय सुरेश को भी लिया है, और एक टीम में तो दोनों को भी साथ में भी लिया है। तो कुल मिला के एक अच्छा कॉम्बिनेशन हमने तैयार कर लिया है चारों टीमों का। बैटिंग पर चलते हैं तो बैटिंग में मैंने यहाँ पर देख सकते हैं एस सुधासरन को लिया है, एन चतुर्वेद को भी लिया है, इनको अभी तक नहीं ले पाया था, बी अनिरुद्ध को ले, ले लिया है यहाँ पर, और के राजकुमार को भी इस टीम में मैं शामिल करूंगा। ये भी अच्छे खासे बैट्समैन है दोस्तों, और ऐसा ना हो कि हम इनको छोड़ दें और ये अच्छा परफॉर्मेंस कर जाए और हमारी टीम को नुकसान कर दे, तो इसलिए यहाँ पर इनको भी मैंने यहाँ पर शामिल कर लिया क्योंकि एक अच्छे खासे बैट्समैन है ये, तो ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो यहाँ पे जे कौशिक को ऑफकोर्स लूँगा, शाहरुख खान को लूँगा और यू मुखिलेश को भी यहाँ पर शामिल करूँगा। तो ये भी तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर है। और गेंदबाजी पर चलते तो एक के आकाश को ले रहा हूँ, वरुण चक्रवर्ती तो है ही मेरे पास, और तीसरे जो है आर दिवाकर को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो कुल मिला के ये भी हमारी टीम बन चुकी है। फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बनाते हैं। तो यहाँ पे और भी हटके सोचा है मैंने, आ, हाँ परफॉर्मेंस पे बच जाइएगा अभी के परफॉर्मेंस पे, क्योंकि एस सुधासरन काफ़ी अच्छे बैट्समैन है, काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से खेल सकते हैं, तो इनको कैप्टन मैं बनाऊंगा और वाइस कैप्टन you Mukhilesh को बनाऊंगा, जिनका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है इस मैच में भी और अच्छे खासे प्लेयर है, तो ज़रूर आप इनको कैप्टन भी बना सकते हैं और वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। चलिए एक बार फिर से टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने कीपिंग में जे सुरेश को लिया है। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो चार बैट्समैन है, आर राज के राजकुमार को लिया है, एन चंद चतुर्वेद को लिया है, बी अनिरुद्ध को लिया है, एस सुधासरन को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के चार बैट्समैन और एक कीपर हमारे पास हो चुका है। इसके बाद हमारे पास ऑलराउंडर में ज़्यादा ऑप्शन नहीं बचते तो तीन ही हम ऑलराउंडर यहाँ पर ले सकते हैं। शाहरुख खान को लिया है, जे कौशिक को लिया है, यू मुखिलेश को ले रहा हूँ, तो इन तीनों को मैं इस टीम में शामिल करूँगा तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला है आपको। अगर बात करें तो वरुण चक्रवर्ती के आकाश और आर दिवाकर, इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज भी मैंने यहाँ पर ले लिए। तो कुल मिला के हमने कई एक टीम में चार बैट्समैन लिए, एक टीम में चार गेंदबाज, एक टीम में चार ऑलराउंडर, तो काफ़ी अलग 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 कॉम्बिनेशन हमने यहाँ पर बनाया है, जिससे कि आपको ऑफकोर्स अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर होगी, आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं। और इस टीम को भी मैं ज़रूर कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए थोड़ा रिस्की साबित हो सकती है, लेकिन ग्रैंड लीग आपको जिता सकती है ग्रैंड लीग, क्योंकि ग्रैंड लीग में ऐसी ही टीमें जीतती है जो थोड़ी रिस्की रहती है और थोड़ी अटपटी सी टीमें जीतती है, तो इसीलिए थोड़ा हटके टीम बनाना काफ़ी ज़रूरी रहता है और ऐसा ही कॉम्बिनेशन आपको ग्रैंड लीग जिता सकता है। अगर बात करें कि कैप्टन और वाइस कैप्टन की इस टीम के, तो ऑफकोर्स एस सुधासरन को कैप्टन और यू मुखिलेश को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप उल्टा करना चाहे तो भी कर सकते हैं, यू मुखिलेश को कैप्टन और एस सुधासरन को वाइस कैप्टन, लेकिन मुझे लगता है कि इसी तरह से रखेंगे तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन उल्टा भी करेंगे तो यू मुखिलेश एक अच्छे खासे ऑलराउंडर है, तो आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो डबल पॉइंट आपको दिला सकते हैं, तो इनको भी कैप्टन बनाना में कोई नुकसान नहीं होगा। और इस सुधासरन को भी बैटिंग अच्छी कर सकते हैं, हालांकि पहले मैच में थोड़ा परफॉर्मेंस डाउन ज़रूर है, लेकिन अच्छे प्लेयर है, ज़रूर आप इनको भी कैप्टन रख सकते हैं या फिर उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं। तो एक ये भी एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बन चुका है जिससे आपको ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, तो ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। इस टीम को भी अभी क्लोज करते और सेव कर लेते। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन चारों टीमों में अगर आपको लगता है कि कुछ चेंजेस करना ज़रूरी है तो चेंजेस ज़रूर कर सकते हैं। आपको लगता है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो वो भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि सभी कुछ ठीक ठाक बना है, कुछ इतना बुरा नहीं बना है कि आपको चेंजेस करने की ज़रूरत पड़ सके। ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको मेरी सभी टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पर आप किसको ले सकते हैं, और कोई भी और भी अपडेट रहती है मैच की तो उसके भी बारे में मैं आपको बता सकता हूँ। तो I hope video पसंद आया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय, टेक केयर।